तालाबों के छिछले किनारों पर कीचड़ में घूमने वाला सारुस बारहमासी चिड़िया है, जो जोड़ा बांधकर रहती है। एक बार जोड़ा टूट जाने के बाद फिर ये जीवन भर जोड़ा नहीं बांधते। आइए सारुस से जुड़े आपको ऐसे ही रोचक तथ्य बताते हैं। सारस की चोंच, टांगे आयर गर्दन काफी लंबी होती है। पाँच फीट के सारस का रंग स्लेटी होता है। गर्दन के ऊपरी हिस्से में सफेदी ज्यादा होती है। सारुस के डैने के सिरे गहरे भूरे होते हैं और आंख की पुतली नारंगी और पैर गुलाबी होते हैं। बचपन में इसे पालने पर यह इतना पालतू बन जाता है कि मनुष्य के पीछे पीछे घूमता है। साइबेरियन सारस भारत में काफी प्रसिद्ध है। जब इसके झुंड भारत में भरतपुर के केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान में पहुंचते हैं तो अखबारों की सुर्खियां बनते हैं। यहाँ इसका सबसे बड़ा झुंड देखा गया था जिसमें बहत्तर पक्षी थे, लेकिन अब यह 10 से 15 के झुंड में ही देखा जाता है। दक्षिणी पूर्वी रूस और साइबेरिया में ओब नदी का उत्तरी कछार आदि इसका प्रजनन स्थल है। मध्य अक्टूबर नवंबर में यह भारत में प्रवास यात्रा पर आता है और मार्च अप्रैल में लौट आता है। यह लगभग 4000 मीटर की ऊंचाई पर उड़ता है। यह उथले पानी में रहना अधिक पसंद करता है। यह पूरी तरह शाकाहारी है। पानी में उगने वाले पौधों के अंकुर, बीज आदि खाता है। यह बहुत सुंदर पक्षी है। इसका पूरा शरीर बर्फ जैसा सफेद होता है। सिर का अगला भाग चमकदार लाल होता है। चोंच लंबी पीली भूरी होती है। पैर और पंजे गुलाबी होते हैं। आजकल सारस सुर्खियों में इसलिए है कि भारत के उत्तर प्रदेश के अमेठी के एक गांव में एक इंसान और सारस पक्षी की अनोखी दोस्ती की चर्चाएं सोशल मीडिया पर खूब तारीफ बटोर रही है। वीडियो में देखा जा रहा है कि कैसे सारस आरिफ नाम के लड़के के साथ रहता है, उसके साथ खाना खाता है। आरिफ जहां भी जा रहा है सारस उसके साथ उड़ता है। और गजब बात तो ये है कि अगर कोई लड़की आरिफ के पास आती है तो सारस लड़की को अपनी चोंच से मारता है। आरिफ और सारस का दोस्ताना फैल गया है कि Akhilesh Yadav खुद उनके गांव उनसे मिलने पहुंच गए।